हम लोग तो जितने कृषि अनुज्ञप्तिधारी हैं, जो ट्रेडर्स हैं, उनको तो आम जनता से शुल्क वसूल कर और जमा करना है। हम लोग एक तरह से टैक्स शुल्क कलेक्टर हैं।
सरकार का एक तर्क ये भी है कि व्यापारी को तो कुछ लेना देना नहीं है, वो तो माल लेगा और देगा। ये बीच में नेतागिरी करने ये लोग उतर गए हैं। बोले कि इससे क्या दिक्कत होगा ये बता ही नहीं रहे, खाली बोले दिक्कत है दिक्कत है।
उपभोक्ता महीना में तीन बार बिना अनुज्ञप्ति के खरीदारी नहीं कर सकता है। अब आप
नष्ट और ना नष्ट होने वाले का परिभाषा क्या है? नष्ट तो इंसान भी हो जाएगा।
नष्ट
झारखंड राज्य कृषि उपज और पशुधन विधेयक 2022 को लेकर पूरे राज्य में हाहाकार मचा है। व्यापारी कह रहे हैं कि इससे लाभ नहीं होगा। सरकार कह रही है कि अगर सरकार के पास पैसा नहीं आएगा तो पंद्रह बाजार समिति समेत जो 28 कृषि समितियां हैं वहां बाकी सारी सुविधाएं कैसे बढ़ेंगी। अभी घंटों मंथन के बाद व्यापारियों को बुलाया गया था कि वो यहाँ पर आके अपनी बात को रखे और आज सचिव से मिलकर बाहर निकले हैं। समस्या का समाधान हो गया या जस का तस है?
नहीं, हम लोगों ने मांग किया कि बाजार समिति शुल्क लगने के पश्चात जो राज्य में कृषि आधारित उद्योग है वो समाप्त हो जाएगी। लोग यहाँ से पलायन करने लगेंगे। जैसे अभी राइस मिले कृषि उपज शुल्क समाप्त होने के बाद लगभग सत्तर राइस मिले का यहाँ खुली है, जो धीरे धीरे यहाँ से पलायन कर जाएगा, क्योंकि इसका मार अगर धान ऊंचा खरीदेंगे।
पहले तो आम आदमी को बता दीजिए कि विधेयक है क्या, वो आपके समर्थन में आए या सरकार के समर्थन में?
देखिए, विधेयक में एक स्पष्ट रूप में है, जो प्रेसेबल उपज हैं उस पर एक प्रतिशत लगेगा, जो नष्ट होने वाले कृषि उपज हैं उस पर एक प्रतिशत लगेगा, और जो नहीं नष्ट होने वाले उपज हैं उस पर दो प्रतिशत तक लगा सकते हैं।
हम्म।
ये विधेयक में लिखा हुआ है।
तो नष्ट और ना नष्ट होने वाले का परिभाषा क्या है? नष्ट तो इंसान भी हो जाएगा।
नष्ट नष्ट होने वाला परिभाषा जो सड़ने गलने वाली वस्तुएं हैं, जो कृषि उपज है, आलू प्याज है, गोभी है, टमाटर है, जितने सब्जी हैं वो सब नष्ट होने वाले हैं, उसको एक प्रतिशत में रखे हैं,
आलू प्याज, हाँ, हम्म, एक प्रतिशत सरकार टैक्स लेगी, तो एक प्रतिशत कैसे डिफाइंड करेगी, कितना का एक प्रतिशत?
शुल्क लेगी। और सौ रुपया में एक रुपया, सौ रुपया में एक रुपया लेगी।
अच्छा, हाँ,
और सरकार ने ये सुनिश्चित किया है
और अब बाकी जो बच गया आपका चावल या गेहूं,
उसमें दो प्रतिशत चावल, गेहूं, चना, दाल, जितने थे चीनी, तेल, डालडा, रिफाइन, जितने तरह का मसाला, जितने तरह का ड्राई फ्रूट, जितने तरह का इमली, महुआ, सभी आगे, सभी टोटल आगे, जितना नॉन पेरिसेबल जो सड़ने गलने वाले नहीं है, दो प्रतिशत के कैटेगरी में रखे हैं।
ये दो परसेंट टैक्स ले। अब इससे आम आदमी को क्या लाभ और नुकसान होगा?
देखिए, हम लोग तो जितने कृषि अनुज्ञप्तिधारी हैं, जो ट्रेडर्स हैं, उनको तो आम जनता से शुल्क वसूल कर और जमा करना है। हम लोग एक तरह से टैक्स शुल्क कलेक्टर हैं।
हम्म हम्म हाँ, कोई लेना देना नहीं, आप तो लीजिए, हम्म रेट बढ़ा के ले लीजिए।
हम लोग का टैक्स कलेक्ट करके लेना देना नहीं है, जो सरकार लागू करेगा हम लोग आम जनता से वसूल कर, असूल, असूलना तो आम जनता से है, असूली कर कर और वो जमा करना बाजार समिति
हम्म हम्म
में।
हम्म
हम लोग एक तरह से सरकार का शुल्क कलेक्टर हैं।
अब इसका विरोध क्यों कर रहे हैं?
विरोध करने का दो चीज है, और सभी राज्यों में जो अगल बगल के राज्यों में हैं वो इसका नियम है कि ये कृषि उपज जो सरकार सुविधा जो कृषि बाजार समिति के पदाधिकारियों द्वारा कृषक जो अपनी उपज उपजाते हैं उसको बेचने में जो सुविधा देंगे उस पर कृषि शुल्क अधिग्रहण करना है। लेकिन यहाँ सरकार, यहाँ जो कृषि के पदाधिकारी हैं ये दूसरे रूप में चलते हैं। जो बनी बनाई दाल आती है उस पर शुल्क लेते हैं, कि मसाला जो आती है उस पर शुल्क, जबकि यहाँ का प्राथमिक उपज नहीं है। जो झारखंड आधारित प्राथमिक उपज है उस पर इनको जो सुविधा देंगे उसको बेचवाएंगे सरकारी समर्थन मूल्य से ऊपर दाम में, उसको ऊंचा से ऊंचा दाम में बेचवाएंगे, उस पर कृषि शुल्क वसूली करना है।
अच्छा,
लेकिन ये पूरे एकदम एकदम खाका तैयार कर लिए हैं कि हमको पूरा बटोरना है, कैसे लूटना है, कैसे बाती, बाती आम जनता को से कोई मतलब नहीं है। आम जनता को अगर सही में कृषि कृषक के ध्यान को रखते हुए, तो आज तक उन्नीस सौ बिरासी से कृषि का यहाँ बाजार समिति है पूरे झारखंड में, एक भी कृषक का अनाज लाकर बेचे क्या, उपज को लाकर बेचे क्या, बेचने का प्रयास किए क्या?
सरकार का एक तर्क है कि इससे बहुत कम पैसा जमा होगा और बोले जितने कृषि समितियां हैं, लगभग 28 है पूरे राज्य में, बोले उससे हम व्यापारियों को तो ही लाभ देंगे, किसानों को ही तो लाभ देंगे। मान लीजिए पंद्रह बाजार समिति में वहाँ पे पानी की सुविधा होगी या सेल परचेस करने में जो भी लोग आएंगे उनको जो भी आधारभूत संरचना देनी। अभी तो सरकार के पास पैसा नहीं है करिए, इसलिए बोला ये विधेयक जरूर।
देखिए, ये जो बात है कि सरकार के पास पैसा नहीं है, हमें पता है कि सरकार के पास 350 करोड़ रुपया इसी के एवज का पड़ा हुआ है। इसके बावजूद इतने सालों में सरकार ने यहाँ पर क्यों नहीं सुविधाएं बढ़ाई? आज उन्नीस सौ बिरासी से ये देखिएगा, अगर आप पंडरा बाजार को अगर आप देखें तो आज वहाँ पर जो लचर व्यवस्था है, नाली का हालत देखिए, वहाँ पर आप देखिए रोड की हालत देखिए, सुरक्षा का देखिए। एक तो सरकार ने सबको अपर बाजार से उजाड़ा और फिर वहाँ पर लेके गए पंडरा, और वहाँ पर वो बुनियादी, देखिए ये राज्य का कैपिटल है, रांची जो है वो तो राज्य का कैपिटल है।
हम्म।
यहाँ की जो पंडरा बाजार में ये व्यवस्था अभी तक नहीं कर पाई सरकार, और आज ये इस तरह का ये जो प्रावधान लाने के, बिल लाने के बाद हम लोग को तो बिल्कुल ही आशा नहीं है कि और कुछ अच्छा ही होगा।
साथ ही साथ इससे तो और ये अफसरशाही बढ़ेगी, जो इंस्पेक्टर राज कायम होगा और जो किसान और जो कृषक वो जो अपनी मंडी पे ला ही नहीं रहा था पहले भी सामान, वो आज क्यों लाएगा? वहाँ ऊंचा रेट कैसे?
ऊंचा रेट देंगे।
देखिए धान का जो रेट है, सरकार का जो रेट है सोलह सौ रुपये और आज वो कृषक को उन्नीस सौ रुपये मिल रहा है बाहर में, ओपन मार्केट।
ओपन मार्केट में 1900 में बेच रहा है और हैंड टू हैंड पैसा भी मिल रहा होगा।
हाँ जी, तो वो क्यों आएगा? हैंड टू हैंड पैसा मिल रहा है। देखिए सरकार का हो सकता है कि केंद्र सरकार की कोई मंशा होगी कि उन राज्यों में या उन जगह पे जहां पर उनको बुनियादी मूल्य नहीं मिल रहा है, इस व्यवस्था से हो सकता है उनको ज़्यादा मिले। लेकिन हमारे राज्य में तो ऐसी बात नहीं हो रही है। हमारे राज्य में किसान तो मंडी की तरफ मुंह नहीं देख रहा है और ये ये आने से जो सीमावर्ती हमारे राज्य हैं, देखिए वहाँ पर जो व्यापार होगा, यहाँ पर व्यापार के लिए कोई नहीं आएगा।
ठीक है। सरकार का एक तर्क ये भी है कि व्यापारी को तो कुछ लेना देना नहीं है, वो तो माल लेगा और देगा, ये बीच में नेतागिरी करने ये लोग उतर गए हैं। बोले कि इससे क्या दिक्कत होगा ये बता ही नहीं रहे, खाली बोले दिक्कत है दिक्कत है।
नहीं, पिछले 40 वर्षों से जब से मंडी में स्थापना हुई मंडी की, आज तक किसी भी मंडी में एक बोरा किसान का माल नहीं आया। जो भी माल आया प्रसंस्कृत माल आया, उस पर इन्होंने टैक्स वसूल किया। पूर्व में भी, पूर्व में भ्रष्टाचार था, उसको 2015 में ख़त्म किया गया और फिर उसी की पुनरावृत्ति होने की आशंका है।
तो जो रघुवर दास के समय ये बंद हुआ तो बोले उससे पहले भी तो लागू था ना ये सिस्टम।
हम्म हम्म। उससे पहले लागू था तो भ्रष्टाचार के चलते ही बंद किया गया। वर्षों की हम लोगों की मांग थी, दो हज़ार जब से राज्य की स्थापना हुई तो पंद्रह वर्षों में सरकार ने सुनवाई की और इसका स्थगन किया।
हम्म ठीक है। अभी जो आप लोग कृषि सचिव से मिले, क्या उन्होंने आश्वासन दिया, क्या कर रहे हैं विधेयक? तो क्योंकि ये माना जा रहा है कि अभी जो बजट सत्र आएगा हो सकता है संभवतः उसमें ये आए।
कि हम लोगों ने सभी बात को रखे, बोले ये सर देखिए हम लोग तो कहें सरकार की मंशा है कि इसको लागू किया जाए, तो हम लोग तो इसको धरातल पर लाने वाले हैं, तो सरकार सोचेगी, सरकार की मंशा है ये सरकार सोचे, हम लोग इसमें ज़्यादा क्या कर सकते हैं। अगर किसी चीज़ में आप लोग को कहीं दिक्कत है, हमने सभी बात रखे कि इसमें एक प्रावधान है सर कि जो गली मोहल्ले गांव देहात कस्बे में छोटे-छोटे दुकानदार हैं, उस वो भी लाइस, बिना लाइसेंस के दुकानदारी नहीं कर सकते हैं।
अच्छा।
इसमें एक है कि एक बहुत बड़ी पॉइंट है कि आप बाजार समिति में या कहीं खुले बाजार में महीना में तीन बार से ज़्यादा एक उपभोक्ता महीना में तीन बार बिना अनुज्ञप्ति के खरीदारी नहीं कर सकता है। अब आपके पास पैसा नहीं है तो आप चार बार नहीं खरीद कर, खरीदारी करिएगा क्या? सबके पास उतना कैपेसिटी नहीं है कि मैं एक महीना का एक बार खरीदारी धीरे धीरे खरीदता है, तीन बार चार बार, तो वो नहीं खरीद, बिना अनुज्ञप्ति के नहीं खरीदारी कर सकता क्या? बहुत सारी त्रुटियां हैं। और झारखंड ऐसा राज्य है कि जहाँ जहाँ छोटे-छोटे कृषक हैं, बड़े कृषक जैसे हरियाणा, पंजाब में एक दो दो सौ, तीन तीन सौ एकड़ का मालिक रहते हैं, झारखंड में नहीं है। यहाँ छोटे छोटे दो कट्ठा, चार कट्ठा वाले किसान हैं।
अच्छा, चेंबर ने कहा कि इससे इन्फ्लेशन बढ़ेगा, मतलब महंगाई बढ़ेगी बोल रहे हैं, वो कैसे होगा?
भ्रष्ट हर हालत में महंगाई बढ़ेगी, क्योंकि कोई भी वस्तु आज चीनी ले लीजिए, आज चीनी अगर हम लोग चालीस रुपये किलो बेच रहे हैं तो हम लोग को दुकानदार को चालीस चालीस रुपये अस्सी पैसा बेचना पड़ेगा। अगर दो परसेंट कृषि शुल्क लगेगी तो मैं तो चालीस रुपये अस्सी पैसा खुदरा दुकानदार से लूँगा, क्योंकि अस्सी रुपये बाजार समिति शुल्क लेना पड़ेगा। तो महंगाई तो हर हालत में बढ़ेगी, क्योंकि मैं खुदरा दुकानदार को किसी दुकानदार को बेचूंगा तो बाजार समिति शुल्क लगा कर बेचूंगा और वो शुल्क वसूल कर और बाजार समिति को जमा दूंगा। तो खुदरा दुकानदार को आज अस्सी रुपया चीनी में अगर बेसी लगेगा तो वो तो आम उपभोक्ता से ही वसूलेगी।
अच्छा, एक तो विधेयक में टैक्स वाला प्रावधान हो गया, दूसरा आपने कहा कि अगर तीन बार कोई उपभोक्ता जाएगा परचेज करने महीने में तो उसके बाद से अधिक उनको परमिशन लें।
हम्म। हाँ, बिना परमिशन नहीं है, अनुज्ञप्ति लेना पड़ेगा।
अच्छा,
बिना लाइसेंस का वो प्रावधान है विधेयक में, जो मैं बेरासी पन्ना का विधेयक है उसमें स्पष्ट रूप में है कि बिना आप अनुज्ञप्ति के तीन बार से ज़्यादा खरीदारी नहीं कर सकते हैं।
मतलब बिना लाइसेंस वाला अगर कोई दुकानदार होगा तो वो नहीं एडजस्ट,
नहीं नहीं नहीं, गांव कस्बे में छोटे छोटे अपने घर घर में ही दुकान खोलकर अपना जीविका का उपार्जन करते हैं, जीविका पालन करते हैं, उनको भी लाइसेंस लेना आवश्यक है।
तो उनको तीस। और क्या ऐसे पॉइंट है इस विधेयक में जिसका विरोध हो रहा है?
बहुत सा, बहुत सारे पॉइंट है, जैसे एक ट्रक की एंट्री फीस लगाई गई है, जो भी बाजार समिति में ट्रक घुसेगी तो एक उसका एंट्री टैक्स कटेगी, एंट्री शुल्क लिया जाएगा ट्रक वालों से।
हम्म
आज देश में ट्रकों का हालत ऐसी दयनीय है और एक नया टैक्स लगाकर झारखंड में परेशानी कर रहा है, ट्रक वाले को भाड़ा बढ़ाने का प्रयास किया जा रहा है, उसमें भी भाड़ा बढ़ेगा।
हम्म
तो हम लोग किसी भी दुकानदार को कोई भी अगर उपज मंगाते हैं तो वो तो पड़ता जोड़कर बेचते हैं।
आप लोग तो 2022 में भी इसका विरोध किए थे, पूरा काला बिल्ला लगाए थे, माल मंगाना बंद कर दिए थे दूसरे राज्यों से।
हम्म हम्म।
आगे क्या आप लोग करेंगे?
अभी हमने सरकार सरकार से वार्ता कर रहे हैं, सरकार से वार्ता चल रही है, देखते हैं उसके बाद फिर हम लोग बैठकर पूरे झारखंड स्तरीय बैठक बुलाएंगे।
हम्म अच्छा, सरकार कोई बता पाई अनुमान कि अगर हम ऐसा लागू करते हैं तो उसको कितना राजस्व का प्राप्ति होगा?
देखिए, 2014 में मात्र पूरे झारखंड में बाजार समिति से आए उनहत्तर करोड़ रुपया था, मेरे पास आंकड़ा है इसकी, और उसमें स्थापना खर्च भी था।
हम्म हम्म हम्म
पूरे आय उनहत्तर करोड़ रुपया सिर्फ मात्र पूरे साल का 2014 का मेरे पास आंकड़ा है, लागू था, एक प्रतिशत शुल्क था तब।
हम्म जब ये लागू था कानून हाँ
मात्र उनहत्तर करोड़ रुपया आय था और उनहत्तर करोड़ में स्थापना खर्च को हटा दीजिए तो ये दस पाँच करोड़ रुपया का आय है, जिसमें पूरे अट्ठाईस बाजार समिति में मात्र सात बाजार समिति ऐसी है जो लाभ में था, बाद बाकी सभी लॉस में थे। एक भी बाजार समिति आज चलिए सिमडेगा, आज चलिए लोहरदगा, आज चलिए गुमला, अब बाजार समिति में एक व्यापारी नहीं है, क्योंकि बाजार समिति का भाड़ा है चार रुपया तो बाहर में मिल रहा है पाँच सौ रुपया में दुकान मिल रहा है, क्यों लेगा बाजार समिति में दुकान? बहुत सारी ऐसी जगह हैं जो बाजार समिति के हित के लिए, देखिए बाजार समिति का गठन किया गया था किसानों के लिए। आज बाजार समिति पूरे झारखंड में अट्ठाईस बाजार समिति हैं, एक भी बाजार समिति लाकर दिखा दे कि मैंने एक कृषक का माल बेचवाया हूं, और जितने भी कृषक का माल इन लोग दिखा रहे हैं,
अच्छा, ऐसा कोई उदाहरण है क्या कि बाजार समिति किसानों को बुला के कभी पंप दिया हो, कभी ट्रैक्टर दिया हो, इस तरीके, या पाइप दिया?
कुछ नहीं किया, कुछ नहीं किया, कुछ नहीं किया, कुछ नहीं दिया। बाजार समिति आज तक ला किसी कृषक को लाभ ही नहीं पहुंचाया, और जो भी लाभ दिखा रहा ना सिर्फ कागजे में है। अगर जमीनी हकीकत पर जाइएगा तो एक भी कृषक इससे लाभान्वित नहीं हुए हैं।
ठीक है, झारखंड राज्य कृषि उपज और पशुधन विपणन विधेयक जो है इसको लेकर अभी मंथन का दौर जारी है। हालांकि व्यापारी कह रहे जो ड्राफ्ट तैयार हुआ है वो राज्य के हित में नहीं है, यहाँ के किसानों के हित में नहीं है, यहाँ के व्यापारियों के हित में नहीं है, उपभोक्ताओं के हित में नहीं है। सरकार कह रही है कि कुछ राजस्व आएगा, व्यापारी कह रहे 2014 का आंकड़ा ले लीजिए कितना राजस्व आया। बेकार का बेवजह का टेंशन और इंस्पेक्टर राज का आप लोग थोपना चाह रहे हैं। अब इस विरोध और समर्थन के बीच क्या ये विधेयक राज्य सरकार पारित करती है या इसको लागू करती है, कानून बनाती है, ये देखना होगा। आपको बता दें कि रघुवर दास पिछली सरकार ने वर्ष 2015 में इस तरीके का जो एग्जिस्टेंस था सिस्टम उसको ख़त्म कर दिया था, ये कहते हुए कि इससे कोई लाभ नहीं होगा और इसकी मांग व्यापारी पिछले कई वर्षों से कर रहे हैं। वर्तमान सरकार को लग रहा है कि नहीं, फिर से इसकी ज़रूरत है। अब देखिए समाधान होता है या नहीं होता है, होता है तो किस पक्ष में होता है। शुक्रिया।
बायोम।
सालों से मेडिकल एग्जाम प्रिपरेशन के लिए झारखंड में है सिर्फ एक नाम बायो, जिसने दिए हैं highest number of selection from Jharkhand in NEET 2022।
और अब बायोम लेकर आए हैं नीट 2023 में अपियरिंग स्टूडेंट्स के लिए सुनहरा मौका। ज्वाइन करें four months crash course starting from 9th January 2023। Enroll now. Biome, a leading institute for pre medical exam.
The followup.in. Like, share, and subscribe. www.thefollowup.in.